अटल बिहारी वाजपेयी के जो रिश्तेदार हैं इस वक्त क्या कह रहे हैं, सुनिए आप। एबीपी न्यूज ने उनसे बात की है।
सर, अटल बिहारी वाजपेयी जी अस्वस्थ हैं और उनकी एम्स में काफ़ी स्थिति खराब बताई जा रही है। क्या अभी आपको पता लग रहा है और क्या आप कहना चाहेंगे?
नहीं, बस जो मेडिकल बुलेटिन जो जारी हो रहा है एम्स में, उसके अलावा हमारा कोई जानकारी नहीं। मेरा बच्चा खुद गया था वहाँ, रात में साढ़े बारह एक बजे तक रहा था, तो भी उसने भी यही बताया कि पापा बस जो बुलेटिन जारी हो रहा है वही हो रहा है, इसके अलावा और कोई जानकारी नहीं है।
ये जो घर है, इस, इस जगह से क्या यादें अटल बिहारी वाजपेयी की जुड़ी रही हैं?
और वो तो यहाँ से बचपन ही उनका यहाँ रहा, बड़े हुए, पढ़े यहाँ स्कूल में पढ़े, उसके बाद विक्टोरिया कॉलेज में पढ़े, फिर यहाँ से पूरा करियर ही उनका यहीं से शुरू हुआ बस।
जी जी।
हाँ, उस वक्त ये हम लोग इसमें रहते, इधर पास वाले तो उनके पोर्शन में रहते थे, और ये वाला पोर्शन तो ऐसे ही पड़ा हुआ था, फाटा
हम्म, हम्म, क्या स्मृतियाँ सब कुछ सजो के रखी गई हैं या वो समय के साथ दिल्ली चली गई?
अधिकांश तो दिल्ली चली थी। हम तो हमारे दिल में ही है जो भी कुछ समय है, बस और कोई चीज़ है नहीं हमारे पास।
हम्म,
यही है कि जब भी वो आते थे, दिवाली पे आते थे, होली पे आते थे, जब भी आते थे तो यहाँ आते थे बस। मैं तो नौकरी में था, थ्रू आउट नौकरी में रहा, तो वो जब भी वहाँ नौकरी में जहाँ स्थान पे आते थे तो हम लोग कम ही मिलते थे, क्योंकि वो उस वक्त जो थे विरोधी पार्टी में थे और कांग्रेस का शासन था और हम गवर्नमेंट सर्वेंट थे, तो हम तो अपने आप को किसी प्रकार से वो कर ही नहीं सकते थे, दूर ही रहते थे बस।
हम्म, कोई खास संस्मरण जो आप याद करना चाहें?
एक संस्मरण में नायब तहसीलदार, मैं नायब तहसीलदार था, 1970 की बात है, उस वक्त बाई इलेक्शन था विदिशा का, और वो अभी जो विदिशा के एमएलए ने जो जिनको निकाल दिया गया, वो जो मंत्री मंत्री थे, वो उस वक्त बाई इलेक्शन लड़े थे।
फिर भी एक।
तो मैं वहाँ, वहाँ मिलने चला गया था जहाँ वो ठहरे थे उनके बीजेपी के दफ्तर में। तो बीजेपी तो थी नहीं उस वक्त, तो जनसंघ थी, जनसंघ के दफ्तर में चला गया था। तो उन्होंने कहा कि बोले ओम तुम try to be a responsible officer, you should not come this. साफ बोल दिया उन्होंने कहा तुमको नहीं आना चाहिए, तुम अपने अधिकार, तुम नौकरी में इसलिए अपना काम करो। वो मिला था 1970, वो एक याद है। और मेरे तो बच्चे, दोनों बच्चों की शादी में आए, बड़े बच्चे की शादी में भोपाल आए तब वो विरोधी दल के नेता थे, और छोटे बच्चे की शादी में प्राइम मिनिस्टर थे तब आए, यहीं ग्वालियर से ही शादी हुई थी। और हमारी तो यादें उनसे जुड़ी हुई हैं सब बिल्कुल। हमारी श्रीमती जो है उनको बिल्कुल बहुत पसंद थी, बहुत वो करती थी। जब भी आते थे यहाँ आ जाते थे तो बस बहादुरा के लड्डू और मंगोड़े और वो सब माया सिंह जी और ये सब लोग आकर के यहाँ बैठ के खा, खाते थे।
ये जो ग्वालियर का कमल सिंह का बाग है, यहाँ जो अटल बिहारी वाजपेयी पूर्व प्रधानमंत्री, उनका ये पैतृक घर जहाँ पे इन्होंने जन्म लिया और ये इनके दामाद हैं और इन्होंने अपनी पूरी जो भी संस्मरण था ओपी मिश्रा जी ने उन्हें याद किया इस मौके पर।
धन्यवाद।
उन्होंने बताया कि मेडिकल बुलेटिन से उन्हें जानकारी मिली कि अटल बिहारी जी की तबीयत काफ़ी ज़्यादा खराब है। हमने प्रवीण दीक्षित के साथ गौरव श्रीवास्तव, एबीपी न्यूज़ ग्वालियर।
तो अटल बिहारी वाजपेयी का ऐसा व्यक्तित्व था दरअसल कि जो पराये हैं वो भी उनके अपने हो जाते थे। ज़ाहिर तौर पर ऐसे में हर कोई गमगीन है, हर कोई यही चाहता है कि जल्द से जल्द स्वास्थ्य लाभ करे वाजपेयी जी। और आपको बता दें कि अटल बिहारी वाजपेयी जी की भतीजी से भी हमने बातचीत की है। एबीपी न्यूज़ संवाददाता ने उनसे बात की तो क्या कुछ उन्होंने कहा, सुनिए जरा आप।
इस वक्त मैं ग्वालियर के उस घर में हूँ जहाँ पर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने जन्म लिया और मेरे साथ मौजूद हैं कांति मिश्रा जी, जो कि उनकी भतीजी हैं और बहुत सारी अनगिनत अनमोल यादों को सहेजे इस वक्त वो यहाँ ग्वालियर में बैठे-बैठे कामना कर रही हैं कि उनके चाचा जी स्वस्थ रहें। कांति जी, जाहिर सी बात है लंबे समय से बीमार चल रहे हैं, लेकिन जिस तरह से लगभग पिछले कई दिनों से एम्स में भर्ती हैं, क्या आपको जानकारी मिली उनके स्वास्थ्य के बारे में?
शुरू में तो जो उनके पीए थे, क्या नाम है, वो जिंटा जी, हाँ जिंटा जी जब बाहर निकलते थे तब अचानक फोन लगे तो वो बता देते थे कि थोड़ा पहले से सुधार है। दो ढाई महीने हो गए उनको भर्ती हुए और मेरा छोटा बेटा दिल्ली रहता है तो वो चला जाता था, कल भी गया था, तो सुधार होता था फिर बिगड़ जाती थी, पर कल परसों से हालत गिरती जा रही है, परसों से हालत गिरती जा रही है। और कल पहले जो नेता जाते हैं उससे लोगों को पब्लिक में आ जाता है कि हालत गिर रही है। बाकी जो आज tv पे दिखाया है कि ऐसे ऐसे उनके वो ट्रबल है, यूरिन में कुछ इन्फेक्शन है और इलाज हो रहा है, और कोई एम्स वालों के लिए बड़ी बात नहीं है यूरिन टेबल, आजकल, आजकल तो हर किसी को हो जाता है, इसलिए लग रहा है वो स्वस्थ हो जाएँगे। बस ये मेरी, मेरे को ये लग रहा है कि ये चीज़ें आम लोगों के साथ भी होती है। अब कित, वो तो दिल्ली के इतने बड़े अस्पताल में है तो स्वस्थ हो जाएँगे, ऐसी मेरी मन की इच्छा है। मन बोल रहा है, मतलब बोल रहा है।
आ, आ, अभी इससे पहले आपकी मुलाकात कब हुई?
मेरी मुलाकात बहुत दिनों पहले हुई थी। मेरी मुलाकात, क्योंकि मैं जो वो बोल नहीं पाते थे और आंखों से कहते थे तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था। उनके दामाद जी चले जाते थे और बेटे बहू सब जाते थे, ऐसा नहीं है अब वो खबर दे देते थे ना, बेटी भी मेरी जाती पर मैं नहीं गई।
क्या कहते थे इशारों इशारों में वो अटल जी का चेहरा?
जैसे कहते थे ऐसे जिसको बोलते हैं ना पलक पलक झपका कर बात करना वाले, ऐसे इशारे से पलक झपका के ऐसे कि सब ठीक है। ग्वालियर का कोई बतलाते थे, उनके जो दोस्त थे कि इनको ये हुआ, तो ऐसे माने उनके चेहरे पे भाव पूरे आते थे,
सुनते सबकी थे लेकिन अपनी ही कह पा रहे थे।
अपनी नहीं कह पा रहे। ये भी बहुत बड़ा दुख की बात थी।
कुछ बहुत आप हजारों लाखों करोड़ों लोग देख रहे हैं, कुछ याद करना चाहेंगी जो बहुत अनछुआ पहलू हो, जो आज तक शायद सामने ना आया हो? एक भतीज
ऐसा तो आप लोगों ने सब उगलवा लिया है, ऐसा कोई पहलू नहीं है जो आप लोगों ने नहीं उगलवाया हो, वो सब उगल दिया है मैंने।
फिर भी आज आप
पर यह है कि एक व्यक्ति जो प्रधानमंत्री भी है, विरोधी दल का नेता भी है और अपनी अपने सब काम भी कर रहा है, और उसको परिवार के एक एक व्यक्ति का, एक एक व्यक्ति का ये पता है कि वो कहाँ है, वो कैसा है। ये आम लोगों में कम होता है। बस जो जैसे हम हैं, हम अपने बच्चों की पूछेंगे हमारे बच्चे कैसे हैं, ज़्यादा होगा तो छोटी बहन के बच्चे पूछ लेंगे फलानी कहाँ है, डिमकी कहाँ है, पर मैं अपने तीन पीढ़ियों के बच्चों की नहीं पूछूंगी। ये बहुत बड़ी बात।
क, मुखर कवि, प्रखर कवि, कुछ दो लाइनें आपको उनकी जो आपको रुचि
नहीं, मैं कविता नहीं कर पाती, नहीं कर पाती। मैं तो बस ये जानती हूँ, मैंने दीपक देखा, हलधर देखा और कमल देखा, तीनों का मैंने उनका रूप देखा। और आज तक वोटिंग में मैं ये नहीं देख पाती कि कांग्रेस कहाँ है। <laughs> कहने को कई लोग ऐसे नज़दीकी थे, पर मैं हाथ के पंजे को कभी नहीं देख पाई सिवाय कमल के, ये जो उनका वोट था। बस इस, इससे ज़्यादा मैं घरेलू महिला हूँ, मैं आपको बता भी नहीं सकती ना, राजनीतिक से मेरा कोई संबंध है।
ये है एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।